Very good evening student. बेटा क्लास स्टार्ट करेंगे CURRENT AFFAIRS की। देखिए 22 और 23 OCTOBER को जो भी करंट के क्वेश्चन बने हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो फैंटेस्टिक क्वेश्चन होंगे बेटा वो क्वेश्चन मैंने सेलेक्ट किए हैं आपके लिए, ठीक है। सब क्वेश्चंस को आपको नोट करते हुए चलना है, उन सबके स्टैटिक पॉइंट है वो भी आपको नोट करने हैं बेटा, क्योंकि पेपर का जो पैटर्न है वो आजकल इसी तरह से है। ज्योग्राफी से रिलेट करते हुए क्वेश्चन आपके पेपर में आएँगे, आ रहे हैं, पिछले 5 साल से लगातार ऐसा ही हो रहा है। तो सभी के सभी क्वेश्चन को आपको नोट करते हुए चलना है, ठीक है। तो बेटा स्टार्ट करते हैं अपनी करंट की क्लास। देखिए ये रहा आज का फर्स्ट क्वेश्चन। मिशन गगनयान के कौन से क्रू एस्केप मॉडल का सफल परीक्षण इसरो के द्वारा कर लिया गया है? तो बेटा which crew escape model of mission Gaganyaan has been successfully tested by ISRO? तो बेटा इसरो ने ये जो सक्सेसफुली टेस्ट कर लिया गया है ये है TVDI, test vehicle abort mission. इसको टेस्ट व्हीकल अबोर्ट मिशन है बेटा ये टीवीडीआई, ठीक है। अभी इसरो ने गगनयान जो मिशन है हमारा उसके लिए क्रू एस्केप मॉडल हमने तैयार किया और उसको टेस्ट कर लिया। अभी बंगाल की खाड़ी में उसकी टेस्टिंग की गई है, बंगाल की खाड़ी में टेस्टिंग की गई है। वहां पर उनको जो वे जो टेस्ट किया है उनको जो वो जो चीजें मिली बंगाल की खाड़ी में आके उनको मिला है, जो भारतीय की जो, जो नेवी फोर्स उसके द्वारा वो चीजें प्राप्त कर ली गई हैं, ठीक है ना। तो ये लॉन्च कर सकता है भारत कब तक? 2025 तक। 2025 तक ये मिशन गगनयान जो होगा ये क्रू को, 3 क्रू होंगे बेटा इसमें, 3 मेंबर होंगे, 3 क्रू मेंबर हो सकते हैं। सदस्य कितने होंगे? 3 सदस्य होंगे, ठीक है। कितने दिन के लिए जा सकते हैं? 3 दिन के लिए, 3 दिन के लिए अंतरिक्ष में जा सकते हैं। कितने किलोमीटर? 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर रहेंगे। 3 सदस्य 3 दिन के लिए 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर रह सकते हैं और इनको सफलतापूर्वक वापस लेके आना है बेटा। ये टेस्ट किया गया है कि सफलतापूर्वक उनको हम लेके आएंगे। इससे पहले कई टेस्ट हमारे होंगे, 2025 तक हम ये लॉन्च कर सकते हैं, है ना। तो इसका सफलतापूर्वक परीक्षण कर लिया गया है बंगाल की खाड़ी में, ठीक है ना। बात समझ में आ गई। मिशन गगनयान के क्रू एस्केप मॉडल टीवीडीआई का परीक्षण इसरो के द्वारा सफलतापूर्वक कर लिया गया है, है ना। इससे हमारी आशाएं और बढ़ गई कि हम अपना अंतरिक्ष में अपने क्रू को, अपने मेंबर्स को वहां पर भेज सकते हैं जो सफलतापूर्वक वापस भी लाया जा सकता है, जिसको, है ना, इसकी सक्सेसफुली टेस्टिंग हो चुकी है। ओके, बात समझ में आ गई। कहां से ये टेस्ट किया गया था बेटा? कहां से ये टेस्ट किया गया था? ये बंगाल की खाड़ी में तो उनको मिला है सब कुछ, लेकिन ये किया गया था टेस्ट श्री हरिकोटा, श्री हरिकोटा सतीश धवन केंद्र, सतीश धवन सतीश धवन केंद्र। ओके, श्री हरिकोटा सतीश धवन केंद्र से इसकी लॉन्चिंग की गई और बंगाल की खाड़ी में लगभग 10 किलोमीटर दूर से जो नेवी के हमारे जो भी फोर्स है उसको ये सारी चीज़ें वहाँ पर जब उन्होंने एस्केप किया ऊपर से तो उनको वो सारी चीज़ें वहाँ कहाँ पर मिली हैं, वो बंगाल की खाड़ी में मिली हैं जहाँ पर उनको प्राप्त कर लिया गया है। ठीक है, तो सफलतापूर्वक उन्होंने एस्केप किया और वो चीज़ें मिल गई बंगाल की खाड़ी में। तो ये कौन सा एस्केप मॉडल था? ये था टीवीडीआई। किसने लॉन्च किया? इसरो ने किया। कौन सा मिशन? मिशन गगनयान। कब तक लॉन्च कर सकता है इसको सफलतापूर्वक? हम 2025 तक अपने मेंबर को भेज सकते हैं जो सफलतापूर्वक लौट के आएँगे। तीन सदस्य के लिए हो सकता है, तीन दिन के लिए वो रह सकते हैं। ठीक है, 40 किलोमीटर की ऊंचाई पर ये होगा। ओके, चलो क्वेश्चन नंबर सेकंड, बंगाल की खाड़ी में उठने वाले हामून चक्रवात का नाम कौन से देश ने रखा है? Which country has named the Hamoon cyclone that arose in the day in the Bay of Bengal, in the Bay of Bengal, Bengal की खाड़ी में बेटा उठने वाला हामून चक्रवात है ना, इसको ऐसे भी लिख सकते हो आप, हामून, हामून, ये हामून चक्रवात है बेटा। इसका नाम किसने रखा है? इसका नाम रखा बेटा ईरान ने। किसने रखा है? ईरान ने नाम रखा है इसका, हामून चक्रवात का, जो कि काफी डेंजर है। 120 से 125-30 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से हवाएँ चलेंगी इसके अंदर। हामून चक्रवात का नाम इसने रख दिया गया। कहां पर ये उठ रहा है बेटा? ये बंगाल की खाड़ी में उठ रहा है। मैंने अभी इससे पहले क्लास आपको बताई थी, उसमें मैंने तेज के बारे में आपको बताया था। तेज जो साइक्लोन है अपना, ये तेज साइक्लोन कहां पर उठे बेटा? अरेबियन सी में। कहां पर? अरेबियन सी में। और तेज का नाम रखने वाला कौन? तेज का नाम रखा बेटा भारत ने। तेज का नाम किसने रखा? भारत ने। ऐसे ही बंगाल की खाड़ी में जो चक्रवात बन रहा है हामून, उसका नाम ईरान ने रखा बेटा। ठीक है, ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, पेपर में आ सकते हैं, इसलिए मैं ऐसे क्वेश्चन को जो डिजास्टर चीजें होती हैं, जो डिजास्टर चीजों में जैसे कि अर्थक्वेक हो गया है ना, वोल्केनिज्म हो गया प्रोसेस, और अपना सुनामी हो गया, साइक्लोन हो गया, ये चीजें डिजास्टर चीजों में आती हैं और ये चीजें आपके पेपर में जरूर आती हैं। तो हामून का नाम बेटा रखा ईरान ने, तेज का नाम रखा भारत ने। तेज कहां पर बन रहा है? अरब सागर में, और हामून कहां पर? बंगाल की खाड़ी में। ओके, ईरान की बात करें तो बेटा ईरान की कैपिटल कौन सी है? ईरान की कैपिटल है तेहरान। ईरान की कैपिटल है कौन सी? तेहरान। ईरान के, ईरान के राष्ट्रपति कौन है? इब्राहिम रईसी। ईरान के राष्ट्रपति कौन है? इब्राहिम, कई बार बता चुका हूं, इब्राहिम रईसी। ठीक है, करेंसी कौन सी है? रियाल। करेंसी कौन सी है? रियाल, रियाल। ठीक है, रियाल उसकी करेंसी होगी, ओके, राजधानी तेहरान होगी। बात समझ में आ गई। अब थोड़ा सा इसके बारे में, इसके जो, जो ईरान है इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको और बताऊं। इसके जो मिसाइल परीक्षण जो किए गए ना सफलतापूर्वक, इन्होंने जो अपनी मिसाइल टेस्ट की हैं, तो वो कौन-कौन सी अभी हाल फिलहाल में अभी कौन-कौन सी मिसाइल का परीक्षण किया है। एक तो इसकी मिसाइल थी बेटा खैबर, खैबर मिसाइल, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सबको नोट करते हुए चलना है आपको। खैबर मिसाइल, खैबर मिसाइल का परीक्षण इसने किया। और कौन सी मिसाइल का परीक्षण इसने किया बेटा? एक तो खैबर मिसाइल है इसकी, दूसरी मिसाइल है फतेह, दूसरी इसकी मिसाइल करोगे आप फतेह मिसाइल, ये दो मिसाइल है, Fateh missile, Fateh missile, Kheibar missile, ये दो मिसाइल इसकी जरूर आपको नोट करनी है। ईरान के अंदर डेजर्ट भी आप नोट कर सकते हो बेटा। मरुस्थल कौन कौन से हैं ईरान के? ईरान के मरुस्थल हैं दस्ते, दस्त ए लुत और दस्ते कबीर। ये ईरान के डेजर्ट में आपको बता रहा हूं बेटा। देखिए इसको आराम से साफ करके लिखते हैं। देखिए दस्ते, इसको आपको नोट करना है बेटा, दस्त ए लुत, और दूसरा डेजर्ट है दस्ते, दस्ते कबीर। ये दो वहां पर डेजर्ट हैं। बात समझ में आ गई? दो डेजर्ट हैं, दस्ते लुत और दस्ते कबीर। अभी ईरान का और अमेरिका का बेटा झगड़ा चला हुआ है। ईरान ने कई जगह पर अमेरिका के कई ठिकानों पर, जो कि अपना अरब सागर के आसपास रेड सी में जो अमेरिकी जो जहाज खड़े हुए थे उन पर कई जगह हमला कर दिया ईरान ने, है ना। किसके लिए? फिलिस्तीन के लिए, फिलिस्तीन के समर्थन में, ठीक है। और अमेरिका ने बोला कि मैं जो इजराइल है उसके साथ में खड़ा हूं, उस पर जो भी अटैक करेगा मैं उस पर अटैक करूंगा। तो ये जंग हो चुकी है बेटा स्टार्ट, एक प्रकार से हो सकता है कि इसमें वर्ल्ड पूरे दो खेमों में बट जाए और वर्ल्ड वॉर हो सकता है, ठीक है। ओके, चलो सेकंड क्वेश्चन हमारा कंप्लीट है। ये हामून चक्रवात का नाम किसने दिया? ईरान ने। तेज चक्रवात का नाम दिया था भारत ने। ओके, तो ईरान के बारे में मैंने कई चीजें आपको बताई। ईरान के डेजर्ट मरुस्थल हैं दस्ते लुत और दस्ते कबीर। यहाँ ने, यहाँ पर जो मिसाइल है वो खैबर और फतेह मिसाइल उन्होंने अभी लॉन्च की है, छोड़ी है, उसकी टेस्टिंग की गई है। ओके, और ईरान के जो राष्ट्रपति हैं और उनकी राजधानी है वो क्या है वो मैंने आपको बता दिया। ईरान की जो राजधानी है वो है तह, वो है तेहरान। और राष्ट्रपति कौन है? राष्ट्रपति है बेटा इब्राहिम रईसी। राष्ट्रपति है बेटा इब्राहिम रईसी, ठीक है, रईसी। चलो क्वेश्चन नंबर थर्ड, हाल ही में पहला देश कौन सा बन गया जिसने अपतटीय जहाज से अपतटीय जहाज से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेल गन को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। बेटा ये अपतटीय जहाज क्या होता है? जो अपतटीय जो आप जहाज देख रहे हैं ना, ऑफ शोर जो शिप होते हैं, देखो लिखा है इंग्लिश में, मैं आपको बताऊं, अपतटीय जहाज को बोलते हैं ऑफ शोर, ऑफ शोर शिप। ये क्या होते हैं बेटा, जो तेल वगैरह की खोज करते हैं, उनका निर्माण करते हैं, घूमते हैं, ऐसे शिप जो तेल वगैरह की खोज के लिए घूमते हैं, है ना, उनका निर्माण करते हैं, वहां पर घूमते हैं, उनको ऑफ शोर शिप कहा जाता है। तो उस पर रेल गन का सफर सफलतापूर्वक उसको लॉन्च किया है। ये रेल गन आप देख रहे हो बेटा, ये तोप है, कैनन है। क्या है? कैनन। ये कैनन है, तोप है बेटा, ये ये रेलगन वाली तोप है। ओके, इसकी मारक क्षमता होती है 200 किलोमीटर तक, और जो साधारण तोप होती है, जो तोप होती है उसकी मारक क्षमता होती है 50 से 60 किलोमीटर, और रेलगन की मारक क्षमता बढ़ जाती है 200 किलोमीटर, क्योंकि इसकी स्पीड ज्यादा है, काफी फोर्स से इसको लॉन्च किया जाता है। इसमें जो चीज है यानी कि काफी तेजी से उसकी उसकी स्पीड काफी होती है, इसलिए ये काफी दूर तक जाती है, 200 किलोमीटर तक जाती है ये, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर बेटा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो पावर है ना, वो इसको बड़ी तेजी से लॉन्च करती है, ठीक है, काफी तेजी से वो काम करती है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो होगी ये काफी तेजी से काम करेगा, इसलिए रेल गन का जो मारक क्षमता है वो 200 किलोमीटर होगी। और इसका सबसे पहले ऐसा देश कौन सा बन गया जिसने सफलतापूर्वक इसको लॉन्च किया, वो बन गया है जापान। कौन बन गया बेटा? जापान। अब जापान के बारे में मैं आपके से बात करूं तो बेटा जापान की राजधानी क्या है? जापान की राजधानी है टोक्यो। कौन सी राजधानी है? टोक्यो। मुद्रा क्या है? करेंसी क्या है? करेंसी येन, येन करेंसी है। और वहां के पीएम कौन है? फूमियो, फूमियो किशिदा। लिख देता हूं, Fumio, Fumio Kishida, Fumio Kishida, Fumio Kishida वहां के पीएम हैं। मुद्रा करेंसी कौन सी है? करेंसी है येन। कैपिटल कौन सी है? कैपिटल है टोक्यो। जापान बेटा एक ऐसा देश है जो सी फूड खाता है, है ना, लाइट फूड लेता है हमेशा, और काफी बॉडी वर्कआउट करते हैं, इसलिए जापान की वर्ल्ड में सबसे ज्यादा ऐसे उम्र दराज आदमी आपको जापान के अंदर मिलेंगे। उम्र दराज यानी बुजुर्ग व्यक्ति आपको जापान में मिलेंगे। इनकी मृत्यु दर जो है वो काफी कम होती है बुजुर्ग व्यक्तियों की वहां पर, ठीक है ना। नब्बे पिचानवे साल के, 90 और 95 इयर्स के आदमी आपको वहां पर काफी स्वस्थ आदमी आपको घूमते हुए, साइकिलिंग करते हुए, जॉगिंग करते हुए आपको नजर आएंगे जापान के अंदर, क्योंकि बड़ा लाइट फूड लेते हैं, ठीक है, ज्यादा हैवी फूड नहीं लेते। और इसके पीछे रीजन उनका योगा वगैरह वो खूब करते हैं, कसरत करते हैं, मेहनत करते हैं। ओके, और जापान बेटा एक सनराइज कंट्री है एशिया के अंदर, सनराइज कंट्री है जापान। ओके, चीजें समझ में आ गई।
जापान ही वो देश है जिसने सबसे पहले परमाणु हमला झेला था अमेरिका के द्वारा 6 अगस्त और 9 अगस्त 1945 1945 में 6 अगस्त और 9 अगस्त को वहाँ पर दो परमाणु बम गिराए गए थे, फैटमैन और लिटिल बॉय। फैटमैन परमाणु बम और लिटिल बॉय परमाणु बम 6 अगस्त को हिरोशिमा पर, 9 अगस्त को नागासाकी पर जापान में परमाणु हमला किया था अमेरिका ने। ठीक है 1945 में। उस हमले के बाद जापान ने अपने हाथ उठा दिए थे और हार मान ली थी, है ना। और ये बड़ा भयानक हमला था और उसके बाद से जो सेकंड वर्ल्ड वॉर था वो रुक गया था, बंद हो गया था, ठीक है। और आज के जो परमाणु बम है बेटा वो काफी ज्यादा पावरफुल हैं, उस टाइम से तो काफी ज्यादा पावरफुल है, लेकिन वो जो परमाणु बम वहाँ पर गिराए गए थे आज तक भी उनका इंपैक्ट, उनका प्रभाव देखने को मिलता है। काफी चीजें वहाँ पर ऐसी भयावह चीजें हैं जिनकी अभी तक भरपाई नहीं हो चुकी है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर फोर पर चलते हैं। अभी हाल ही में श्रद्धांजलि फ्लाईओवर का उद्घाटन कौन से राज्य में हुआ है? बेटा देखो अभी हाल ही में, अभी हाल ही में श्रद्धांजलि फ्लाईओवर जो कि वहाँ का दूसरा सबसे बड़ा, ये देखो कहाँ पर हुआ बेटा, असम के अंदर हुआ है। ये कहाँ पर हुआ है? असम के अंदर। जो श्रद्धांजलि है ना ये सेकंड लॉन्गेस्ट है, ये सेकंड लॉन्गेस्ट फ्लाईओवर है बेटा। कौन सा? श्रद्धांजलि सेकंड लॉन्गेस्ट फ्लाईओवर है श्रद्धांजलि असम के गुवाहाटी में। कहां पर? असम के गुवाहाटी में, है ना। हेमंत बिस्वा जो सीएम है, सीएम कौन है? हेमंत बिस्वा। हेमंत बिस्वा के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। अभी उन्होंने अपनी पिक्चर, एक अपनी फोटो खिंचवाई है वहीं पर, इसी फ्लाईओवर पर, है ना। काफी बड़ा है। इसकी लेंथ कितनी है? इसकी लेंथ है 2.28 किलोमीटर, ये लंबाई है, है ना। मैं आपको अगले पेज पे इसके काफी सारी चीजें और मैं आपको बताऊँ। सुनिए, असम के कुछ पॉइंट मैं आपको यहां पर बता रहा हूं बेटा। यहां पर असम की आपको काफी चीजें मैं आपको बताऊँगा। सुनिए, यहां पर जो फर्स्ट है, अब सेकंड तो मैंने बता दिया, फर्स्ट भी देख लें, नीलाचल सबसे लंबा, नीलाचल सबसे लंबा जो फ्लाईओवर है बेटा वो कौन सा है यहां पर? नीलाचल। नीलाचल फर्स्ट लंबा, फर्स्ट लॉन्गेस्ट जो असम के अंदर, जो असम के अंदर जो लॉन्गेस्ट फ्लाईओवर है, लेंथ कितनी है? 2.63 किलोमीटर इसकी लेंथ है, है ना। ये है नीलाचल फर्स्ट ये होगा। और दूसरा कौन सा होगा? अभी मैंने बताया श्रद्धांजलि होगा जो दूसरा होगा, है ना। हेमंत बिस्वा के द्वारा उद्घाटन किया जा चुका है। असम की राजधानी है बेटा दिसपुर, असम की राजधानी कौन सी होगी? दिसपुर। और असम के जो सीएम है मैंने वो बताई दी आपको, हेमंत बिस्वा हैं। यहाँ पर नेशनल पार्क कौन कौन से हैं? तो काजीरंगा, काजीरंगा नेशनल पार्क है, मानस नेशनल पार्क है यहाँ पर। यहाँ पर क्लासिकल डांस कौन सा, शास्त्रीय नृत्य है बेटा यहाँ पर सत्रिय, सत्रिय देखिए सत्रिय यहाँ पर क्लासिकल डांस होगा। ओके, यहाँ पर फेस्टिवल कौन से होंगे? देखो यहाँ पर फेस्टिवल होंगे Gaj festival, Gaj festival, Bihu festival, Gaj festival, Bihu festival, है ना। एक पॉइंट मैं आपको और भी बताऊं, यहां पर परम कामरूप क्या चीज है? परम, ये नाम सुना आप लोगों ने, परम कामरूप असम का सुपर कंप्यूटर है बेटा। परम कामरूप असम का सुपर कंप्यूटर है, सुपर कंप्यूटर, सुपर कंप्यूटर है परम कामरूप, है ना। कामरूप क्या है? कामरूप है बेटा असम का प्राचीन नाम, old name, old name of Assam Kamrup. Kamakhya Devi यहां पर टेम्पल है, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, इन सबको नोट करना। कामाख्या देवी यहां पर टेम्पल है, मंदिर है, बहुत ही बड़ा वर्ल्ड फेमस टेम्पल है बेटा, कामाख्या देवी टेम्पल है यहां पर। ओके, यहां सत्रिय क्लासिकल डांस है, काजीरंगा मानस यहां पर नेशनल पार्क होंगे, गज और बीहू यहां पर फेस्टिवल होगा, और दुनिया का सबसे बड़ा river island, river island, world biggest river island होगा बेटा माजुली। कौन सा? माजुली। और वर्ल्ड स्मॉलेस्ट रिवर आइलैंड भी बेटा यहीं पर है, उमानंदा। उमानंदा, देखो दोनों बता दिए मैंने। World biggest river island Majuli, world smallest river island Umananda, दोनों के दोनों ब्रह्मपुत्र नदी में असम के अंदर हैं, है ना। तो ये इतने सारे पॉइंट है बेटा असम के स्टैटिक जीके के पॉइंट होंगे ये, है ना। असम का ओल्ड नेम का होगा कामरूप। परम कामरूप क्या है? सुपर कंप्यूटर जो गुवाहाटी आईआईटी में उधर बन रखा बनाया गया है, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें आपको नोट करते हुए चलनी है, साथ साथ में क्लास को पोज करके फटाफट साथ साथ नोट करते चलिए। ओके, असम के बारे में और कुछ भी आपको मैं बताऊं तो बेटा असम की जो ट्राइब्स हैं, असम की जो जनजाति है वो कौन सी है? असम की बेटा जनजाति है बोडो, बहुत ही फेमस एक जनजाति है असम की, कौन सी? बोडो ट्राइब है। देखो यहां पर मैं लिखता हूं, असम की बहुत ही फेमस जनजाति है बोडो, है ना। ये अभी दिल्ली में जंतर मंतर पे बैठे थे और बोडोलैंड की ये मांग कर रहे थे असम के अंदर। ओके, बात समझ में आ गई। असम के अंदर एक प्लेट्यू है बेटा, एक पठार है, प्लेट्यू बोले तो पठार असम के अंदर, जिसको बोलते हैं करीबू, करीबू का पठार, करीबू का पठार है, करीबू प्लेट्यू है वहीं पर। वहां पर बारेल हिल्स हैं, बारेल की पहाड़ियाँ हैं बेटा असम में, और ये असम के साथ साथ मणिपुर और नागालैंड के अंदर भी हैं। यहाँ पर मिकिर हिल्स भी हैं, मिकिर, मिकिर की पहाड़ियाँ भी बेटा, मिकिर की पहाड़ियाँ भी असम के अंदर हैं। तो असम के अंदर मैंने सारे के सारे स्टैटिक पॉइंट आपको बता दिए हैं, काफी अच्छे पॉइंट थे। चलो क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव पर। धोरडो गाँव किस राज्य में है जिसे, धोरडो गाँव किस राज्य में है जिसे हाल ही में यूएनडब्ल्यूटीओ के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गाँव 2023 से सम्मानित किया गया है? Dhordo village has been awarded UNWTO best tourist village in 2023। It is in which state? कौन से राज्य में? ये है बेटा गुजरात के अंदर, ये गुजरात का है। ओके, और डिस्ट्रिक्ट कौन सा होगा? डिस्ट्रिक्ट होगा कच्छ, कच्छ जिले में है, कच्छ जिले में है, पाकिस्तान के पास में है, एक छोटा सा विलेज, छोटा सा गाँव है पाकिस्तान के पास, ठीक है। तो ये कच्छ जिला होगा, गुजरात का होगा। और ये विश्व के ऐसे कितने गाँव थे? चौवन गाँव, चौवन गाँव में से एक भारत में, चौवन गाँव में से भारत का भी ये चुना गया है धोरडो गाँव, भारत का धोरडो गाँव है, ये चुना गया है अभी W U N W T O world United Nation W T O world trade organisation के द्वारा इसको चुना गया है। अब मैं थोड़ा सा यू एन डब्ल्यू टी ओ की अगर मैं बात करूँ, U N W T O, U N W, U N W T O, United Nation World Trade Organization, World Trade Organization, sorry World Tourism है बेटा, ये वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन होगा, ट्रेड नहीं होगा, वो डब्ल्यू टी ओ अलग होगा। ये देखो डब्ल्यू टी ओ ये, ये टूरिज्म के लिए हम जानते हैं इसको। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1975 में, 1975 में हुई थी स्थापना। हेड ऑफिस किधर है इसका? हेड ऑफिस किधर है बेटा? इसका हेड ऑफिस है मैड्रिड स्पेन के अंदर। कहां पर है? Madrid Spain, Madrid Spain में इसका हेड ऑफिस है। कब बना था? ये बना था 1975 में। United Nation World Tourism Organization करेंगे इसको, वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन 1975 में बना, मैड्रिड में हेड ऑफिस। उसके द्वारा चौवन गाँव में से धोरडो एक गाँव है जिसको अभी सम्मानित किया गया है, गुजरात का कच्छ डिस्ट्रिक्ट में है। अब गुजरात की बात आई है तो गुजरात के बारे में कुछ मैं पॉइंट आपको फिर से बताऊँ। गुजरात के अंदर गिर नेशनल पार्क है बेटा। गुजरात के अंदर कौन सा नेशनल पार्क है? गिर नेशनल पार्क है, जो कि एशियाटिक लायंस के लिए है। एशियाई शेर आपको गुजरात के गिर में मिलेगा। और यहाँ पर बिगेस्ट और लॉन्गेस्ट जो माउंटेन रेंज है, हिल्स है, वो कौन सा है? गिरनार। गिरनार। यहाँ पर एक लेक है, मैन मेड लेक है बेटा, सुदर्शन, सुदर्शन, सुदर्शन झील है। ओके, यहाँ पर नल सरोवर भी, नल सरोवर यहाँ पर एक नेशनल पार्क बताया जाता है, गिर नेशनल पार्क है। गिरनार यहाँ पर माउंटेन है, सुदर्शन यहाँ पर झील है जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा बताई जाती। गरबा यहाँ पर डांस है, है ना। और सुनिए गुजरात के बारे में, गुजरात के बारे में आप देखिए, सुनिए बेटा, गुजरात के अंदर सुदर्शन एक मैन मेड लेक है जो चंद्रगुप्त मौर्य ने यहाँ पर बनवाई थी। यहाँ पर कच्छ हिल्स हैं, कौन से हिल्स हैं? कच्छ, कच्छ हिल्स हैं। यहाँ पर मांडव हिल्स हैं, मांडव हिल्स। यहाँ पर बरडा हिल्स हैं, बरडा, मांडव, कच्छ, गिरनार, ये पहाड़ मैंने आपको बताए हैं गुजरात के अंदर। फिर से सुन लें, Girnar highest mountain in Gujarat, Girnar, ठीक है। कच्छ हिल्स है वहीं पर, मांडव हिल्स है वहीं पर, बरडा हिल्स है वहीं पर। गुजरात के अंदर जो बिगेस्ट लॉन्गेस्ट जो डैम है वो है सरदार सरोवर। इधर देखिए मैं लिख रहा हूं, सरदार सरोवर बिगेस्ट जो डैम होगा सरदार सरोवर होगा गुजरात के अंदर। ये नर्मदा नदी पर है। कौन सी नदी पर है? नर्मदा नदी पर है बेटा ये, ठीक है। ये क्वेश्चन हो गए गुजरात के। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। अभी हाल ही में मिशन महिला सारथी का शुभारंभ कहां पर हुआ? Where was mission Mahila Sarathi launch recently? जैसा कि आपने दिख रहा है यहां पर, आप यहां पर सीएम योगी की एक पिक्चर आप देख रहे हो, तो ये सीएम योगी इनको हरी झंडी दिखा रहे हैं बेटा। ये क्या है? बस है। ये लगभग इक्यावन बस 51, 52 ये बस है जो अभी हाल फिलहाल अभी लॉन्च की गई है दुर्गा अष्टमी और दुर्गा नवमी के दिन। आज के दिन, कल के दिन, दुर्गा अष्टमी नवमी के दिन इनको लॉन्च किया गया है बेटा सीएम योगी के द्वारा। सीएम योगी कहाँ के? उत्तर प्रदेश के हैं। तो उत्तर प्रदेश में अभी महिला सारथी का शुभारंभ कर दिया गया है। ये महिला सारथी क्यों नाम रखा? क्योंकि इसका बस का ड्राइवर भी, इसका बस का ड्राइवर भी और कंडक्टर भी महिला होगा, महिलाएं होंगी ड्राइवर और कंडक्टर, इसलिए महिला सारथी है ये। ओके, बात समझ में आ गई। अब उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ मैं चीजें आपको बताऊं। उत्तर प्रदेश में चंद्रप्रभा नेशनल पार्क है। कौन सा? चंद्रप्रभा, चंद्रप्रभा नेशनल पार्क है। यहीं पर दुधवा नेशनल पार्क है, चंद्रप्रभा दुधवा यहां पर नेशनल पार्क है, ध्यान से सुन लेना। ओके, यहां पर मैनमेड लेक है, कौन सी? गोविंद वल्लभ पंत, Govind Vallabh Pant man made lake है, भारत की बहुत बड़ी मैन मेड लेक है गोविंद वल्लभ पंत। यहाँ पर यहाँ पर पीलीभीत में भी वहाँ नेशनल पार्क है, एक पीलीभीत, चंद्रप्रभा, दुधवा, ये नेशनल पार्क है उत्तर प्रदेश के अंदर। बात समझ में आ गई? यहाँ से बहुत बड़े एरिया से होते हुए निकल जाती है गंगा नदी। गंगा नदी पर बहुत बड़े यहाँ पर शहर हैं, कौन कौन से? कानपुर, वाराणसी, है ना, कन्नौज, हरिद्वार। हरिद्वार तो खैर उत्तराखंड में पड़ जाएगा, तो कानपुर, वाराणसी, कन्नौज यहाँ पर बहुत बड़े शहर हैं उत्तर प्रदेश के अंदर गंगा नदी के तट पर। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। भारत का दूसरा वेलोड्रम किस शहर में बनाया जाएगा? दूसरा वेलोड्रम बनेगा भोपाल के अंदर। ये वेलोड्रम क्या, ये साइकिलिंग के, साइकिलिंग का जो रेसिंग होती है ना बेटा, साइकिल जो रेस होती है उसके लिए होता है ये, उसके लिए होता है। देखो ये आपकी ये दिख रहा है आपको, है ना, ये साइकिलिंग रेस के लिए होता है। पहला जो बहुत बड़ा बना था वो हैदराबाद में बना था, अभी मैंने कुछ दिन पहले आपको पढ़ाया था हैदराबाद। दूसरा बहुत बड़ा भी बनेगा भोपाल के अंदर। दुनिया का पहला वेलोड्रल, पहला वेलोड्रम, दुनिया का फर्स्ट वेलोड्रम जो होगा ना, जो फर्स्ट वेलोड्रम था वो किधर था? फर्स्ट वेलोड्रम था बेटा किधर? ब्रिटेन के अंदर। दुनिया का पहला वेलोड्रम बना था ब्रिटेन में, आज भी है, बहुत ही पुरा, पुराना ओल्ड जो वेलोड्रम है वो ब्रिटेन के अंदर है। अभी भारत में भी ऐसे कुछ गेम्स हैं बेटा जिनकी शुरुआत हो चुकी है, है ना। तो भारत के अंदर भी साइकिलिंग रेस के लिए, साइकिल रेस के लिए अभी काफी चीजें, सुविधाएँ उपलब्ध हो जाएँगी, है ना। भोपाल के अंदर ये काम स्टार्ट कर दिया गया, Bhopal capital of MP Madhya Pradesh. वहाँ पर बहुत ही स्वस्थ एक साफ सफाई वाला शहर है जिसको कई बार सम्मानित किया गया उसके लिए, वो है इंदौर। कहाँ का? एमपी का है, है ना। वहाँ के सीएम है शिवराज सिंह चौहान। वहाँ से कई नदियाँ निकल जाती हैं, एमपी से, मध्य प्रदेश से काफी सारी नदियाँ निकलती हैं। विंध्याचल माउंटेन रेंज है वहाँ पर, वहाँ से कई सारी नदियाँ निकलती हैं, जैसे चंबल, बेतवा, नर्मदा, ताप्ती, सोन, सिंध, केन, इतनी सारी नदियाँ ये विंध्याचल माउंटेन रेंज से मध्य प्रदेश से निकल जाती हैं, है ना। विंध्याचल माउंटेन रेंज एक ऐसी रेंज है जो भारत को दो भाग में बांटती है, नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया, क्योंकि वो भारत के लगभग बीच से है। और भारत में एक लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज है, आप ये कह सकते हो भारत की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला जो कि भारत के लगभग बीचों बीच है, गुजरात से बिहार तक फैली है और ये उत्तर भारत को दक्षिण भारत से अलग करती है। इसका सबसे ऊँची चोटी, highest mountain peak of Vindhyachal, तो बेटा वो कौन सी है? वो है सद्भावना, सद Bhavna. Sadbhavana is the highest mountain peak of Madhya Pradesh in in Vindhyachal mountain range. चलो क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं। अभी हाल ही में एंथोरियम महोत्सव का आयोजन कौन से राज्य में हुआ? Where was the anthurium festival organised recently? तो बेटा ये एंथोरियम महोत्सव मनाया गया अभी मिजोरम के अंदर। कहां पर? मिजोरम के अंदर, है ना। तीन दिवसीय चलने वाला फेस्टिवल होता है एंथोरियम महोत्सव, काफी जोर शोर से मनाया जाता है मिजोरम के अंदर बेटा ये, ठीक है। और मिजोरम की थोड़ा सा मैं बात करूं तो मिजोरम के अंदर जो, मिजोरम के अंदर बेटा नेशनल पार्क है डामफा। कौन सा नेशनल पार्क है? डामफा, वहां पर नेशनल पार्क है मिजोरम। और मिजोरम का बेटा बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन आता है, फॉरेस्ट एरिया परसेंटेज, है ना, highest percentage forest, forest state, ठीक है, कौन सा स्टेट, राज्य, हाईएस्ट फॉरेस्ट डेंसिटी भी कह सकते हो आप इसको, highest percentage forest, highest forest percent आप कह सकते हो, है ना। सबसे, देखो मैं यहां पे लिखता हूं हिंदी में, सबसे ज्यादा प्रतिशत में, प्रतिशत में, सबसे ज्यादा प्रतिशत में वन वाला राज्य, राज्य बेटा ध्यान से सुनना, highest forest percent, highest forest percent state कौन सा? मिजोरम होगा। अगर स्टेट ना लगाया हो तो बेटा लक्षद्वीप होगा। अगर हाईएस्ट फॉरेस्ट परसेंट अगर डेंस, अ, पूछा जाए कि यूटी कौन सा तो लक्षद्वीप होगा, एरिया पूछा जाए तब भी लक्षद्वीप होगा, लेकिन स्टेट पूछा जाए तो वो मिजोरम होगा। अब ध्यान से सुनना, भारत में सबसे ज्यादा वनों का क्षेत्र मिजोरम के अंदर है, सॉरी सबसे ज्यादा ओवरऑल फॉरेस्ट पूछे, ओवरऑल वन क्षेत्र पूछे तो आप करोगे मध्य प्रदेश, लेकिन प्रतिशत में सबसे ज्यादा कौन से राज्य में वन होंगे, प्रतिशत में राज्य पूछे तो मिजोरम होगा, प्रतिशत में केंद्र शासित प्रदेश पूछे वनों में तो बेटा लक्षद्वीप होगा, और भारत में सबसे कम वन क्षेत्र पूछे तो हरियाणा होगा। ओके, इस तरह से हम इनको देखते हैं, डिवाइड करते हैं फॉरेस्ट में इन सभी स्टेट्स को, यूटीज को। ओके, चलो क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत से किस देश के इकतालीस राजनयिकों को जाना पड़ा है अभी? ये बेटा ये मुद्दा कई दिनों से चला हुआ है, ये कनाडा के हैं, कनाडा के जो इकतालीस जो डिप्लोमेट्स हैं उनको जाने के लिए इंडिया ने बोल दिया है, क्योंकि कनाडा, कनाडा के साथ भारत के कुछ संबंध है, कुछ बिगड़े हुए हैं काफी दिनों से, क्योंकि वहां पर जो खालिस्तानी एक जो खालिस्तानी जो हेड थे हरदीप सिंह निज्जर, उनकी वहां हत्या के बाद मामला बिगड़ चुका है। वहां पर कुछ और ऐसे जो देशद्रोही तत्व थे कनाडा के अंदर, उनको जगह मिली हुई थी, जबकि इंडिया ने उनको चेताया था कि इनकी आप नहीं बात मानिए, इनको हमें सौंप दीजिए। जो कनाडा ने वो बातें हमारी मानी नहीं तो कुछ संबंध बिगड़े हुए हैं, है ना। कनाडा ने हमारे डिप्लोमेट्स को वहां से वहाँ से हटा दिया और हमने फिर उनके डिप्लोमेट्स को यहाँ से हटा दिया। अभी 41 जो डिप्लोमेट्स है उनको यहाँ से हटा दिया गया है। बोला कि जितने हमारे वहाँ पर उतने ही आपके भी यहाँ पर होने चाहिए, है ना। ये एक विवाद है और इस विवाद में अमेरिका और ब्रिटेन कनाडा का साथ देखे देते हुए भी नजर आ रहे हैं, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। कनाडा के बारे में आपकी बात करूँ तो कनाडा की बेटा जो कैपिटल है वो है ओटावा। ओटावा वहाँ के जो पीएम हैं, पीएम कौन है? Justin Trudeau, Trudeau, Justin Trudeau, Justin Trudeau, Justin Trudeau वहाँ के पीएम हैं। कनाडा की जो कनाडा की जो झीलें हैं वहाँ पर काफी बड़ी झीलें हैं बेटा कनाडा के अंदर। नियाग्रा वाटरफॉल है वहीं पर, है ना, कनाडा के अंदर, वहीं कनाडा और यूएसए की सीमा पर वहाँ नियाग्रा वाटरफॉल है, सुपीरियर, ह्यूरन, मिशिगन, और ये ग्रेट लेक के अंदर एरिया आता है बेटा कनाडा यूएसए के अंदर ग्रेट लेक आती है जिसमें पाँच लेक आती हैं। सुनिए पाँच लेक कौन सी हैं? सुपीरियर लेक, सुपीरियर लेक जो कि दुनिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, सुपीरियर लेक है। ह्यूरन, मिशिगन, ओंटेरियो और ईरी, ये वहाँ पर झीलें हैं जो कि पाँच झीलें हैं जो मिलकर बनाती हैं ग्रेट लेक, है ना। कनाडा की जो सी कोस्ट लाइन है वो लगभग दुनिया की सबसे लंबी सी कोस्ट लाइन है कनाडा की, है ना। कनाडा में दुनिया का सबसे अधिक कागज होता है, कनाडा का दुनिया का सबसे अधिक कागज होता है। कनाडा के अंदर, कनाडा के अंदर सबसे ज्यादा कागज तो होता ही है। कनाडा के अंदर जो सोने की खान है वो भी बहुत बड़ी है, जिसको बोलते हैं ओंटेरियो, ओंटेरियो। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। भारत में ऑनलाइन वित्तीय धोखाधड़ी से लड़ने के लिए डीजी कवच, डीजी कवच जो है, ये जो डीजी कवच है इसको भी आई कर ले यहाँ, DG Kavach programme to fight online financial fraud in India, इसके लिए लॉन्च किया गया बेटा ये, है ना। भारत में ऑनलाइन वित्तीय धोखाधड़ी से लड़ने के लिए डीजी कवच प्रोग्राम किसके द्वारा लॉन्च किया गया? ये लॉन्च किया गया गूगल के द्वारा। तो गूगल के द्वारा ये प्रोग्राम अभी लॉन्च कर दिया गया है। गूगल ने जो भारतीय जो इंटरनेट जो काम करते हैं इंटरनेट का, उसमें डिजिटल जो चीजें हैं सेवाओं के लिए, इसमें धोखाधड़ी से सुरक्षित करने के लिए भी ये प्रोग्राम लॉन्च किया है। थोड़ा सा गूगल की बात करें तो बेटा गूगल की स्थापना लगभग ये मान के चलें कि उन्नीस सौ अट्ठावन में हो चुकी थी, अट्ठानवे सॉरी 1998 में इसका स्थापना 4 सितंबर को आप कर सकते हो, है ना। हेड ऑफिस किधर है? कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया यूएसए। इसके सीईओ कौन है? सीईओ है सुंदर पिचई, इंडियन सुंदर पिचई सीईओ आप इसको कर सकते हो, ठीक है। गूगल, मेटा फेसबुक का नाम हो चुका है। मेटा किसका नाम हो चुका है? फेसबुक का नया नाम हो चुका है। तो बेटा ये थे आज के क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं बहुत ही फैंटेस्टिक क्वेश्चन के साथ। इन सभी क्वेश्चंस को आपको नोट कर देना है। जितने भी मैंने जो क्वेश्चन मैंने आपके साथ में जो स्टैटिक पॉइंट बताए सबको नोट कर लेना है आपको, ओके? क्योंकि एग्जाम बिल्कुल आपके सामने है। नवंबर दिसंबर में एग्जाम होंगे आपके दिल्ली पुलिस के, SSC के, सीएचएसएल के एग्जाम जो होने वाले हैं उनमें अभी डी ट्रिपल एस बी के भी एग्जाम आने वाले हैं, तो सभी में CURRENT AFFAIRS बड़े फैंटेस्टिक क्वेश्चन आएंगे और एक भी हम नहीं छोड़ेंगे उसके लिए। चलो, thank you very much. Classes को लाइक और शेयर जरूर कीजिए।